नमस्कार दोस्तों, employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे जो बजट 2021 का आज यहाँ पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा पेश किया गया है, उसमें किन व्यक्तियों को, किन लोगों को, किन कैटेगरी के व्यक्तियों को, कर्मचारियों को, सीनियर सिटीजन्स को क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, क्या-क्या कुछ प्रमुख घोषणाएं यहाँ पर की गई है। E P S 95 pension धारकों को भी बजट से काफ़ी उम्मीद थी, लेकिन बजट में E P S 95 pension धारकों का कोई भी जिक्र तक यहाँ पर जो है नहीं किया गया है। लेकिन कुछ बड़ी घोषणाएं, कुछ नए अपडेट्स और कुछ नई योजनाओं की घोषणाएं यहाँ पर जो है की गई है, उनके बारे में जो है यहाँ पर बात कर लेते हैं। कुछ PF खाता धारकों के लिए भी यहाँ पर जो है राहत भरी खबर है। तो चलिए देखते हैं कि क्या highlights है यहाँ पर बजट 2021 के जो निर्मला सीतारमन जी वित्त मंत्री, माननीय वित्त मंत्री जी की तरफ से यहाँ पर की गई है। ये जो पोस्ट आप यहाँ स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ जाकर जो है आप इसे आसानी से पढ़ भी सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा 75 साल से ज़्यादा वर्ष के वरिष्ठ नागरिकों के लिए आईटीआर भरने की आवश्यकता अब यहाँ पर नहीं होगी। अब यहाँ पर जो 75 वर्ष से ज़्यादा उम्र के ऐसे व्यक्ति है, ऐसे सीनियर सिटीजन वरिष्ठ नागरिक है जो कि आईटीआर भरते हैं, टैक्स भरते हैं, उन्हें जो है यहाँ पर आईटीआर फाइल करने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन इससे भी कुछ ज़्यादा बड़े एरिया के लोगों को यहाँ पर जो है बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। जो सीनियर सिटीजन्स लोग होते हैं और वो यदि वह टैक्स भरते हैं, ऐसे बहुत ही कम लोग यहाँ पर जो है पाए जाते हैं और बहुत ही कम वरिष्ठ नागरिक होते हैं जो इस उम्र तक यहाँ पर जो है पहुँच पाते हैं। तो कुछ ज़्यादा खास फ़ायदा यहाँ पर वरिष्ठ नागरिकों को भी नहीं होगा, लेकिन कुछ ऐसे वरिष्ठ नागरिक जो इस कैटेगरी में आएंगे उन्हें जो है इसका डेफिनेटली फ़ायदा मिल सकता है। आम करदाताओं को कोई भी राहत इस बजट में नहीं दी गई है। मोबाइल उपकरण पर कस्टम ड्यूटी 2.5% यहाँ पर बढ़ा दी गई है, जिससे कि अब मोबाइल से जुड़े जो भी उपकरण है, चार्जर, बैटरी, ये सारे यहाँ पर महंगे होने वाले हैं और इलेक्ट्रॉनिक सामान भी यहाँ पर महंगा होने वाला है। लोहा और इस्पात, स्टील उद्योग यहाँ पर जो है सस्ते होने की उम्मीद जताई जा रही है। केंद्र सरकार द्वारा डीजल पर 4 और पेट्रोल पर 2.5 रुपये का लेस यहाँ पर लगाया है, लेकिन यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि ये लेस जो है कंपनियों को देना होगा, इससे आम आदमी पर कोई चार्ज नहीं लगेगा, आम आदमी पर कोई असर नहीं होगा। लेकिन ये भी देखने वाली बात होगी कि आगे चलकर यह जो है आम आदमी के ऊपर ट्रांसफ़र होता है या कंपनियां खुद इसे जो है वहन करती है। असम बंगाल में टी वर्कर्स के लिए 1000 करोड़ रुपए की घोषणा की गई है। इनके लिए कुछ ऐसी योजना, कुछ ऐसी जो है सुविधाएं यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी इस 1000 करोड़ रुपए में से। देश में डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने 1500 करोड़ रुपए का आवंटन किया है। यह रकम डिजिटल पेमेंट में इंसेंटिव के तौर पर यहाँ पर खर्च की जाएगी। अफोर्डेबल हाउसिंग पर ब्याज छूट की समय सीमा को एक साल आगे और बढ़ा दिया गया है। जो छोटे मकान यहाँ पर लोग बनाते हैं उस पर जो ब्याज उनको यहाँ पर लगता है, जो पैसा उन्होंने लिया है उस पर जो ब्याज लगता है, उसकी समय सीमा जो 2021 तक थी इसे 2022 तक के लिए बढ़ा दिया गया है।
गगनयान मिशन का मानव रहित पहला लॉन्च इसी साल दिसंबर में की जाने की तैयारी है। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड इस बार P S L V C S इक्यावन को यहाँ पर जो है लॉन्च करने जा रहा है। अगली जो जनगणना होने जा रही है ये पूर्ण रूप से डिजिटल होगी। इसकी तैयारी भी यहाँ पर जो है की जाएगी और इसको भी बजट में शामिल किया गया है। इस पर जो इन्वेस्टमेंट होगा उसको भी बजट में शामिल किया गया है। हायर एजुकेशन कमीशन बनाया जाएगा और 100 नए सैनिक स्कूल यहाँ पर बनाए जाएंगे। लेकिन एक बात इसमें और जोड़ी गई है कि इससे जो है प्राइवेट सेक्टर की मदद ली जाएगी, या हो सकता है कि इन 100 नए सैनिक स्कूलों को भी आगे चलकर जो है प्राइवेटाइज कर दिया जाए। प्रवासी मजदूरों के लिए देश भर में एक देश एक राशन योजना शुरू होगी। एक पोर्टल की भी शुरुआत इसके लिए की जाएगी जिसमें प्रवासी मजदूरों को जोड़ा जाएगा। इस वित्त वर्ष 2021-22 के लिए ही पीएलआई योजना शुरू की जाएगी। वित्त मंत्री ने कॉटन पर 10% ड्यूटी चार्ज यहाँ पर लगाया है, जो पहले तक यहाँ पर शून्य थी। स्टार्टअप के लिए एक वर्ष तक कोई टैक्स यहाँ पर नहीं देना होगा, यानी कि कोई भी नया बिजनेस, नया स्टार्टअप यहाँ पर जो है स्टार्ट कर रहा है तो उसे एक वर्ष तक यहाँ पर जो है टैक्स में छूट दी जाएगी। सोना चांदी पर कस्टम ड्यूटी घटाई गई है, जिससे सोना और चांदी के भाव सस्ते होने के आसार यहाँ पर जताए जा रहे हैं। मिलियन प्लस वाली आबादी वाले ऐसे बयालीस शहरों में स्वच्छ हवा के लिए 2217 करोड़ रुपए यहाँ पर जो है केंद्र सरकार खर्च करने जा रही है। अगले साल कई पीएसयू पर यहाँ पर निवेश किए जाएंगे। बीमा और इंश्योरेंस के क्षेत्र में चौहत्तर फीसदी तक एफडीआई यहाँ पर होगा, जो कि पहले उनचास फीसदी यहाँ पर था। किसी कंपनी की पहले यहाँ पर हमारे देश में आने पर हमारे देश के लोगों से यदि वह इंश्योरेंस करवाती है तो उस पर उनचास फीसदी उसका हक यहाँ पर रहता था, जो कि अब बढ़ाकर चौहत्तर फीसदी जो है उन कंपनियों को यहाँ पर दे दिया गया है। जम्मू कश्मीर में गैस पाइपलाइन की योजना यहाँ पर शुरू की जाएगी। बिजली से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाने के लिए तीन लाख करोड़ रुपए की अधिक लागत की यहाँ पर स्कीम लॉन्च की जाएगी और हाइड्रोजन प्लांट बनाने का भी ऐलान यहाँ पर किया गया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ऐलान किया है कि PF देर से जमा करने पर कोई डिडक्शन नहीं होगा, यानी कि कई कर्मचारियों की कंपनियां उनका PF का पैसा देरी से जमा करती है, जिससे उन पर जो है ब्याज यहाँ पर कम बनता है। तो ऐसी कंपनियों के लिए, ऐसे नियोक्ताओं के लिए ये नियम लाया गया है कि अब PF देर से जमा करने पर कर्मचारियों को यहाँ पर नुकसान नहीं देखना होगा, उन्हें जो है डिडक्शन यहाँ पर नहीं होगा। वॉलेंट्री स्कैम्प पॉलिसी जल्दी ही लॉन्च होंगी। पुराने वाहनों के लिए आगामी स्कैम्प पॉलिसी और हर वाहन के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट लेने की आवश्यकता यहाँ पर होगी। राष्ट्रीय रेल योजना जो कि 2030 तक यहाँ पर कंप्लीट की जाने की बात कही गई है। तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, असम और केरल में मेगा राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना की घोषणा की गई है। कोविड वैक्सीन के लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर जो है अलग से बजट में रखे गए हैं। वहीं शहरी स्वच्छ भारत 2.0 की शुरुआत भी आज से यहाँ पर इस बजट के माध्यम से कर दी गई है। तो दोस्तों ये थे कुछ highlights of budget 2021, यानी कि 2021 में माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा की गई कुछ प्रमुख घोषणाएं, जो कि यहाँ पर देश के आम नागरिकों से लेकर सभी लोगों के लिए यहाँ पर थी। हालांकि यदि इस बजट को देखा जाए तो आम आदमी पर सीधा असर पड़ने वाली कर्मचारी, PF, पेंशन और जो पेंशनर्स है उनके लिए या वरिष्ठ नागरिकों को सीधा असर डालने वाली कोई भी बड़ी घोषणा यहाँ पर नहीं की गई है। कुछ एक दो घोषणाएं कर्मचारी, PF, पेंशन और वरिष्ठ नागरिकों से जुड़ी की गई है, लेकिन उसका भी कोई खास और सीधा डायरेक्ट तौर पर असर यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों यही वीडियो जानकारी आप तक पहुंचानी थी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिए एम्प्लॉय खबर चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।